Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखेंगे भूगोल और भूगोल में देखिए क्या देखने वाले हैं। ये आपका सिलेबस है। यहाँ पे हम देखेंगे पृथ्वी के प्रमुख स्थल रूप। स्थल रूप के बारे में हमको जानकारी लेनी है। ये हम पृथ्वी और हमारा जीवन जो क्लास सेवन की बुक है यहाँ से पढ़ेंगे। देखिए अंदर अंदर दिया है, ये पार्ट दो है पृथ्वी के स्थल रूप। पृथ्वी के धरातल पर हमें विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियां देखने को मिलती है। अब स्थलाकृतियां क्या है ये देखिए यहाँ पर दिया गया है। स्थलाकृति पृथ्वी की सतह के आकार एवं आकृति को स्थलाकृति कहते हैं। जैसे कहीं कहीं ऊंचे पहाड़ हैं, कहीं पठार हैं, कहीं नदियां हैं, झरने हैं, तो ये सब क्या है, स्थल के जो आकृति होती है, इन आकृतियों को ही स्थलाकृति कहा जाता है। आगे दिया है इन स्थलाकृतियों से ही प्राकृतिक भूदृश्यों, जो प्रकृति के जो भूदृश्य होते हैं उनका निर्माण होता है। धरातल पर उच्चावच के आधार पर इन स्थलाकृतियों को तीन भागों में बांटा गया है। आप जहाँ पर वहां देखेंगे तो आपको बहुत दूर तक समतल नहीं दिखाई देगा, कहीं थोड़ा सा ऊंचा होगा, कहीं और भी ज्यादा ऊंचा होगा, कहीं गहरा होगा। तो ये ऊंचा नीचा जो हिस्सा कहलाता है ये उच्चावच, यानी कि ऊंचा और नीचे का जो आकार होता है यही आपका कहलाता है उच्चावच। पृथ्वी उच्चावच के आधार पर, आकृतियों के आधार पर इसे तीन भागों में बांटा गया। कौन से है? प्रथम श्रेणी के उच्चावच, जिसमें आपके महाद्वीप एवं महासागर आ जाते हैं। द्वितीय श्रेणी के उच्चावच की बात करें तो आपके पर्वत, पठार और मैदान इसमें आ जाते हैं। वहीं तृतीय श्रेणी की बात करें तो यहाँ पे टीले, नदी, घाटियां, डेल्टा वगैरह आपके आ जाते हैं। अब देखिए इसके अंदर के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पे एक चित्र के माध्यम से इसे समझाया गया है, कहाँ पठार है, पर्वत श्रृंखला, घाटी, मैदान, पहाड़ी, डेल्टा वगैरह और समुद्र, ये सब चीज दिखाया गया है। आगे देखिए देखिए हमें स्थल रूप के बारे में देखना तो स्थल रूप का जो सबसे बड़ा हिस्सा होता है वो चट्टान होता है। यहाँ चट्टानों की पर्वत पहाड़ियों या पठारों के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि इन्हीं के माध्यम से क्या है ये पर्वत पहाड़ पठार बने हुए हैं। इनके विपरीत हम कम दृढ़ता वाले चट्टान जैसे मिट्टी, बालू आदि मैदान वाले टीले, छोटी एवं नीची पहाड़ियों का निर्माण होता है। इन किससे होता है? ये मट्टी से होता है और बालू से होता है। इनके आधार पर स्थलाकृतियों को तीन भागों में बांटा गया। कौन कौन से हैं ये? पर्वत, पठार और मैदान। अब हम इसके बारे में थोड़ी सी विस्तृत जानकारी लेंगे। और ये क्या है, इन्हें हम किस श्रेणी में डालते हैं? ये द्वितीय श्रेणी के स्थल रूप में आते हैं हमारे। पहला दिया है पर्वत एवं पहाड़ी। समानता आसपास के धरातल से ऊंची स्थलाकृतियों को पर्वत तथा उससे कम ऊंची आकृतियों को पहाड़ी कहते हैं। यानी कि जो पहाड़, अगर हम पहाड़ की बात करें तो वो इस आकृति में, तो वहीं पहाड़ी की बात करें तो वो कुछ इस आकार में होती है, ऊपर थोड़ी समतल होती है और ढेर ढालदार होती है। आगे दिया है पर्वत साधारणतः समूह में होते हैं, इसे पर्वत श्रेणी कहते हैं। पहाड़ दूर से ही स्पष्ट रूप से दिखाई देने लगते हैं एवं इनका शिखर क्षेत्र अपेक्षाकृत संकुचित होता है। उत्पत्ति के अनुसार पर्वत मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। अब पर्वत के बारे में भी तीन प्रकार हैं, देखिए कौन कौन से हैं आपके।
पहला है आपका वलित या मोड़दार पर्वत, है खंड या भ्रंश पर्वत, और तीसरा है ज्वालामुखी पर्वत। देखिए वलित या मोड़दार पर्वत क्या है? वलय पड़ना। जब चट्टानों में पृथ्वी के आंतरिक शक्तियों के कारण मोड़ या वलन पड़ जाते हैं तो इसे मोड़दार पर्वत कहते हैं। वर्तमान युग में सभी बड़े पर्वत मोड़दार या वलित पर्वत पर्वत हैं और ये लगभग सभी महाद्वीपों में पाए जाते हैं। अब है कि वलित या मोड़दार पर्वत है कैसे? देखिए यहाँ पे ये सतह है, चट्टान है, क्या होता है यहाँ से ये कुछ दूरी में यहाँ से ये चट्टान इस तरफ घिसकती है और इधर से ये चट्टान इस तरफ घिसकती है, तो परिणाम स्वरूप क्या होता है, ये चीजें अब छोटी तो होंगी नहीं, तो होता क्या है ये धीरे धीरे ऊपर उठने लगती हैं और ये एरिया ऐसे हो जाता है। तो ये देख रहे हैं कि एक पठारनुमा आकृति लेता है, पहाड़नुमा आकृति ले लेता है। कुछ प्रमुख पलित पर्वत कौन कौन से हैं? Himalaya, Elburz, Alps, Atlas, Drakensberg, Rockies, Andes, Great Dividing Range आदि। इसका विश्व के मानचित्र में अध्ययन कीजिए। तो ये देखिए यहाँ से प्रश्न कैसे बनेगा, आपसे पूछेगा कि हिमालय किस प्रकार का पर्वत है, वलित, मोड़दार या फिर खंड है, भ्रंश है या किस तरह का है, तो ये आपको यहाँ से छांटना होगा। आगे देखिए खंड या भ्रंश पर्वत। भ्रंश मीन्स होता है टूटना, टूटने वाले खंड जो टुकड़े होते हैं, दोनों से ही एक ही अर्थ निकल रहा है। देखिए विशालकाय चट्टानी खंडों में भ्रंश या दरार पड़ने से इनका निर्माण होता है। चट्टानों के भ्रंशित होकर ऊपर उठने या नीचे घिसकने से भ्रंश पर्वत अस्तित्व में आते हैं। जैसे ये एक बड़ा चट्टान है, हालांकि इतना चौकोर नहीं होगा है, ये क्या है, ये इस कंडीशन से टूट जाते हैं, तीन पोर्शन में ये टूट गए। और होता क्या है, जो ये हिस्सा है या तो ये हिस्सा ऊपर टल चला जाएगा और या हिस्सा ये वाला हिस्सा नीचे चलाएगा, ये कुछ इस कंडीशन से। तो होता क्या है, ये घाटी बन जाती है, इसे कहा जा रहा है भ्रंश। कह रहा है कि चट्टान से भ्रंशित होकर ऊपर उठने या नीचे धंसने से भ्रंश पर्वत अस्तित्व में आते हैं। अगर ये ऊपर चले जाते हैं तो पर्वत बन जाते हैं और वहीं अगर ये नीचे आते हैं तो घाटियां का निर्माण करते हैं। भ्रंश पर्वत के निकट बनी भ्रंश घाटी कहलाती है। भारत में नर्मदा नदी विंध्य पर्वत एवं सतपुड़ा पर्वत के मध्य भ्रंश घाटी से बहती है। कौन सी नदी? नर्मदा नदी आपकी कहाँ से बहती है? विंध्य एवं सतपुड़ा पर्वत से जो भ्रंश घाटी का निर्माण हुआ है उससे होकर नर्मदा नदी बहती है। और ये प्रश्न जो नर्मदा से रिलेटेड प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यहाँ से अक्सर एक प्रश्न बनता है कि भ्रंश घाटी से होकर बहने वाली नदी, भ्रंश घाटी से बहकर होने वाली दो नदियां हैं, नर्मदा और तापी। तो आपको यहाँ पे देखिए नर्मदा दिया है, नर्मदा किन किन भ्रंश घाटियों के मध्य से? विंध्य और सतपुड़ा की पर्वतों के बीच से है। आगे देखिए विश्व के प्रमुख भ्रंश पर्वत Wasatch, Black Forest, Sierra Nevada आदि। हमारे देश के पश्चिमी घाट जो है भ्रंश पर्वत का प्रमुख उदाहरण। बहुत ही अच्छा प्रश्न यहाँ से उठेगा, देखिए पूछेगा कि भ्रंश पर्वत का उदाहरण भारत में किधर है। आपको दोनों घाट दे, जैसे कि शोला घास पूछा गया था और हाथी घास पूछा गया था, कुछ इसी तरह का प्रश्न यहाँ से भी उठेगा कि ये पश्चिमी घाट भ्रंश पर्वत किस क्षेत्र, क्षेत्र में पाए जाते हैं, तो आपका आंसर होगा पश्चिमी घाट पर।
आगे देखिए दिया है ज्वालामुखी पर्वत। ज्वालामुखी पर्वत भूप्रकृति का एक मुख्य या खुला हुआ, ये एक मुख सा होता है जो खुला रहता है हमेशा, और इस रास्ते से मैग्मा या लावा, जो तप्त मैग्मा या लावा होता है, पृथ्वी के धरातल पर आता रहता है अंदर से बाहर की तरफ। मुख से गर्म लावा बाहर आने के कारण ज्वालामुखी कहते हैं और इसके मुख से हमेशा निकलने की वजह से ये ज्वालामुखी कहलाता है। और इस द्वार के चारों ओर लावा एकत्र होने से शंकु के आकार की आकृति बनती है, इसे ज्वालामुखी पर्वत कहते हैं। कुछ इस आकार की आकृति बन जाती है, यहाँ पे छेद होता है और ये हमेशा गिरता रहता है इसमें से लावा। तो ये क्या कह रहा है कि शंकु आकार की आकृति बन जाती है, इसे ज्वालामुखी पर्वत कहते हैं। विश्व के प्रमुख ज्वालामुखी पर्वत कौन से हैं? मोना लोआ, चिम्बोराजो, क्राकाटाओ, विसुवियस और पिलियन। और भारत का जो एक मुख्य है, देखिए भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ है? वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में बहुत सारे द्वीप हैं। इन द्वीप समूह में जो बैरन द्वीप है, यहाँ पे आपको एक भारत का सक्रिय ज्वालामुखी मिल जाएगा। फिर आ गया पठार। पठार क्या है? पृथ्वी पर अपेक्षाकृत ऊंचे एवं चौरस स्थल रूप पठार कहलाते हैं। ये पर्वतों की अपेक्षा कम ऊंचे होते हैं। पर्वत क्या है? पर्वत ऐसे होते हैं। पठार कैसे? इस आकृति में आपको पठार मिलेंगे, यानी कि ऊपर आप चढ़ के आराम से उतर सकते हैं। तो क्या है, पर्वत कम ऊंचे होते हैं, परंतु इनका शिखर छोटे उच्चावच को छोड़कर समतल एवं सपाट होता है। कह रहा समतल और सपाट होता है। यहाँ पे कहीं कहीं इतनी सपाट होती है कि थोड़ी थोड़ी बहुत खेती भी की जाती है। यहाँ पर पठार के किनारे खड़े ढाल वाले होते हैं। अफ्रीका महाद्वीप का अधिकांश भाग पठार से निर्मित है। भारत का प्रायद्वीपीय भाग पठार का प्रमुख उदाहरण है। कौन सा? प्रायद्वीपीय भाग। विश्व के कुछ अन्य प्रमुख पठारों का मानचित्र का अवलोकन करें। कौन कौन से हैं वो पठार? साइबेरिया का पठार, पश्चिम ऑस्ट्रेलिया का पठार, ब्राजील का पठार, कोलंबिया का पठार और कनाडा शील्ड आदि। क्या है ये? पठारी क्षेत्र है। अब देखिए मैदान आ गया। मैदान कौन से है? वो समतल क्षेत्र जहाँ कृषि की जाती है। मैदान क्या है? देखिए प्राय भूपटल पर समतल किंतु निचले स्थल रूपों को मैदान कहते हैं। इनका ढाल मंद होता है। पहाड़ों पर से देख सकते हैं कि बहुत तीव्र गति से ढाल होता है, लेकिन जो समतल क्षेत्र होते हैं वो बहुत मंद गति से इनका ढाल होता है। और छोटे छोटे उच्चावच को छोड़कर ये समतल सवन सपाट होते हैं, यानी कि थोड़ी बहुत आपको जमीन में ऊंची नीची दिखाई देगी, वरना क्या होते हैं ये पूरी तरह से सपाट होते हैं। उत्तर भारत का जो मैदान है ये पूरे विश्व का एक फेमस मैदान है। यह है विश्व के प्रमुख मैदानों में से एक है। विश्व के कुछ प्रमुख अन्य मैदान कौन कौन से? यूरोप का मैदान, साइबेरिया का मैदान, वांगहो का मैदान, उत्तरी अमेरिका का मैदान और मध्य एशिया का मैदान आदि जो फेमस है, और जिसमें से भारत का जो उत्तर का मैदान है वो सबसे ज्यादा फेमस है। ये देखिए आपका समाप्त हुआ। यहाँ से कौन कौन से प्रश्न बनेंगे? एक प्रश्न बनेगा आपकी भारत का सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? बैरन द्वीप है। हालांकि इसके अलावा भी प्रश्न बन सकता है, ऐसा नहीं कि जो मैं कहूंगी केवल वही प्रश्न बनेंगे। और पूछा है कि भ्रंश पर्वत का निर्माण किस क्षेत्र में है, तो आप देख सकते हैं पश्चिमी घाट में है। और एक ज्वालामुखी का नाम देकर पूछ सकता है कि कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी है, तो आपको ये याद होना चाहिए कि सक्रिय ज्वालामुखी कौन से हैं और निष्क्रिय ज्वालामुखी कौन से हैं। और आगे देखिए अभ्यास आपका आ जाता है, तो अभ्यास में प्रश्न उत्तर बच्चों के लिए है।
रिक्त स्थान की पूर्ति हम लोग कर लेते हैं। दिया है पर्वत, पठार एवं मैदान पृथ्वी का किस श्रेणी के उच्चावच है? ये द्वितीय श्रेणी के उच्चावच आते हैं, द्वितीय। आगे दिया है भारत का एकमात्र ज्वालामुखी अंडमान निकोबार द्वीप समूह के किस द्वीप पर है? बैरन द्वीप पर है, बैरन। और ये कैसा ज्वालामुखी है? यहाँ पे सक्रिय ज्वालामुखी है। खाली स्थान महाद्वीप का अधिकांश भाग पठार। अभी हमने ऊपर देखा कि अफ्रीका अफ्रीका महाद्वीप का अधिकांश भाग पठार है। आगे आपका मिलान आ गया है, इसे भी देख लेते हैं। वलित पर्वत का सबसे अच्छा उदाहरण देखिए, ये भी अपने आप में एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि वलित पर्वत का उदाहरण दीजिए और आपके ऑप्शन में जो रहेगा उसमें से आपको छापना पड़ेगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं हिमालय है वलित पर्वत का उदाहरण, और यहाँ पे आप फिर देख सकते हैं कि वलित पर्वत यहाँ पे दिया है Himalaya, Elburz, Alps, Atlas, Drakensberg, Rockies, Andes क्या है, ये आपके वलित पर्वत के उदाहरण है। आगे देखिए यहाँ पे आगे दिया है ज्वालामुखी पर्वत, ज्वालामुखी पर्वत विसुवियस पर्वत आपका ज्वालामुखी पर्वत है। फिर दिया है भ्रंश घाटी। देखिए भ्रंश घाटी से कौन सी नदी बहती है? नर्मदा और तापी नदी आपकी भ्रंश घाटी से होकर बहने वाली नदियां हैं। वहीं भ्रंश पर्वत की बात करें तो भ्रंश पर्वत आपके पश्चिमी घाट क्या कहलाते हैं? आपके भ्रंश घाट। ये आपका पूर्वी घाट हो जाता है। ये भारत के नक्शे के हिसाब से देखें तो ये आपका पश्चिमी घाट हो जाता है। और ये क्या है आपकी भ्रंश पर्वत आपको इसी घाट पर मिलेंगे। तो फ्रेंड्स आपका ये टॉपिक यहाँ समाप्त हो जाता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको टॉपिक काफी समझ में आया होगा। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।